दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको एक बड़े वाला सीलिंग फ़ैन दिखा रहा हूँ, जिसको हेलीकॉप्टर फ़ैन भी बोला जाता है। अक्सर ही आपने देखा होगा कि जो बड़े बड़े रेलवे स्टेशन है, जहाँ बड़े बड़े हॉल है, जहाँ बड़ी फैक्ट्री है, जहाँ पर लोगों का ज़्यादा इकट्ठ रहता है, काम करने वालों का जहाँ पब्लिक का ज़्यादा इकट्ठ रहता है, वहाँ पर यह वाले पंखे लगाए जाते हैं जी। क्योंकि अगर हम एक पंखे की इसकी बात करें तो एक पंखा तकरीबन 20 से 25 सीलिंग फ़ैन पंखों के बराबर का काम एक पंखा ही करता है। अगर दोस्तों हम इसके नाम की बात करें, ज़्यादातर लोग तो इसको हेलीकॉप्टर फ़ैन भी बोल देते हैं, लेकिन इसका जो नाम है, इसका नाम है जी H V L S high volume low speed, यानी कि ये लो स्पीड में हाई वॉल्यूम देता है, ज़्यादा हवा देता है। और सबसे बड़ी बात जो इसकी हवा होती है दोस्तों, ये हवा इसकी जैसे नेचुरल हवा होती है, कुदरती हवा होती है, उस तरह हवा हमें मिलती है। अगर हम दोस्तों इसकी बात करें कि यह कब बना, उन्नीस सौ अठानवे में कैलिफोर्निया में इसका डिज़ाइन किया गया और सबसे जो पहला पंखा है ये बना था डेयरी फार्मिंग के लिए। और जो सबसे पहला पंखा था उसको बेल्ट के द्वारा ही चलाया गया था। जैसे जैसे नई टेक्नोलॉजी आती गई उसी समय से ये भी अपडेट होता गया। तो बेल्ट के बाद इसके अंदर ही मोटर लगा दी और मोटर के बाद गियर बॉक्स लगा दिया। और जो मोटर पहले थ्री फेज होती थी, लेकिन अब इसकी जो मोटर है वो B L D C motor आ चुकी है जी। तो जहां पर जो आप पंखा देख रहे हो, अगर मैं इस पंखे की बात करूं, इसकी अगर हम कीमत की सबसे पहले बात करें तो ये वाला दोस्तों पंखा डेढ़ लाख रुपए का एक पंखा है। और तकरीबन तकरीबन जिस एरिए में एक पंखा चल रहा है, जहां पर कम से कम 20 से 25 पंखे चलने थे, तो इतने पंखों की जगह एक पंखे ने ही ले ली है। अब दोस्तों उसके बाद अगर हम बात करते हैं इसकी बिजली की खपत की, तो जैसा कि यह वाले पंखे की ड्राइव है और जहां से मैं इसको, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये इसका रेगुलेटर है, जहां से हम इसकी स्पीड कम और ज़्यादा कर सकते हैं। और इसका अगर मैं साइज़ की बात, 18 फीट इसका साइज़ है और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों ये 24 फीट और किसी किसी ने अभी यह इस पंखे को सताईस से 28 फीट तक भी किया है, लेकिन ज़्यादातर आपको ये पंखे 24 फीट तक ही मिलेंगे। तो इसकी जो स्पीड है, तो जहाँ पर आप ड्राइव के ऊपर देखें, इसके ऊपर आरपीएम आपको दिखाई दे रहे हैं। अगर हम इसके मैक्सिमम आरपीएम करेंगे तो ये 650 इसके मैक्सिमम आरपीएम है।
और एक बात और देखें कि 650 आरपीएम के ऊपर सिंगल फ़ेज़ ये बिजली की सप्लाई है 230 वोल्ट 230 वोल्ट 650 आरपीएम के ऊपर यह तकरीबन साढ़े तीन एम्पेयर ले रहा है। अगर हम इसके जो आरपीएम है वो कम करेंगे तो बिजली की खपत और भी कम होगी। तो अगर हम इसकी बात करें तो तकरीबन तकरीबन 900 वाट के आसपास ये एक पंखा हो गया है जी। और दूसरी तरफ अगर हम देखें, अगर जहाँ पर हमें 20 पंखे लगाने पड़ते सीलिंग फ़ैन जो नॉर्मल है, तो एक पंखा कम से कम 80 वाट ले जाता है। तो उस हिसाब से तकरीबन तकरीबन 1800 वाट के आसपास हो जाना था। तो उससे आधी ये बिजली खा रहा है और एक पंखा ही हवा दे रहा है। और दोस्तों ये वाले जो पंखे आजकल बहुत ज़्यादा लग रहे हैं, इसको HVLS बोला जाता है। ये दोस्तों जानकारी के लिए वीडियो थी, आपने ऐसे पंखे काफ़ी देखे होंगे, लेकिन हो सकता है आपको इसके आरपीएम और वाटेज के बारे में पता ना हो। तो छोटी सी वीडियो थी जानकारी के लिए, बढ़िया लगे तो लाइक और कमेंट कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब भी कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू.